हालो दोस्तों, आले में स्पूतनिंग 5 को भारत में मन्जूरी दी गई है, आईए इसके बारे में जा लेते हैं। रूस दुआरा विक्सित COVID-19 परतिरोधी वैक्सिन स्पूतनिंग 5 को डर्ग्स कंट्रोलर जर्नल ओफ इंडिया यानि की DCGI ने अपात का लिन उप्यों के लिए मन्जूरी दे दी है। आपको याद रखना है कि स्पूतनिंग 5 किस देश की वैक्सिन है, रूस की वैक्सिन है, भारत में इसको किस ने मन्जूरी दी है, डर्ग्स कंट्रोलर जर्नल ओफ इंडिया ने, यह तीसरी वैक्सिन है जिसको अपात का लिन सिचूएशन में मन्जूरी दी गई है, पहली माइक्रो बाइलोजी दुआरा बनाया जा रहा है, इसमें दो अलग-अलग वैर्सिज का प्रियों किया गया है, जो कि मनुश्य में सामाने सर्दी एडेनो वैरस का कार्ण मनते हैं, आपको याद रखना कि एडेनो वैरस सतर से नब्बे नैनो मीटर का है, और यह एक डिया प्रभाव कारिता की बात करें दो, जब इसको टेस्ट किया गया था, तो सो में से 91 लोग इससे ठीक हुए थे, अब आईए इससे समंधित एक प्रशन देख लेते हैं, प्रशन है, कोविड-19 परतिरोधी वैक्सिन के संधर्व में नियमने लिखित गत्रों पर विचार रूस दुआरे विखित कोविड-19 परतिरोधी वैक्सिन है, दूसरा, कोविड-शिल्ड और कोवैक्सिन का निर्मान क्रमश है, भारत बायोटाइक वैस सिरम इंस्टिटूट ओफ इंडिया दुआरा किया जा रहा है, उप्यूक्ट कत्रों में से कौन साया से सही है या है, ओप्शन से केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या फिर इन में से कोई नहीं, इसका सही जवाब ओप्शन ए है, यनि कि केवल पहला कत्र सही है, दूसरा कत्र इसलिए गल्द है, क्योंकि कोविड-शिल्ड वैक्षिन का निर्मान सिरम इंस्टिटूट कर रहा है, और क वैक्षिन वैक्षिन का दिरमान भारत बायोटेकर रहा है, जबकि दूसरे कोशन में इसका उल्टा बोला गया है,